Welcome to study Bharat. Study Bharat में आपका स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक है मुगल सम्राटों के कार्य। आज हम बात करने वाले हैं कि मुगल काल में जितने भी सम्राट आए उनके शासनकाल में कौन-कौन से महत्वपूर्ण कार्य हुए। सबसे पहले नाम आता है बाबर का। बाबर के बारे में बताया जाता है कि बाबर एक महान विद्वान था। उसने अपने साम्राज्य में स्कूलों, कॉलेजों के निर्माण की जिम्मेदारी ली थी और बहुत सारे उद्यानों का भी निर्माण करवाया था। इसके लिए उसने आगरा और लाहौर का जो क्षेत्र था उसे चुना था। यहाँ पर कई उद्यानों का निर्माण करवाया गया था। कश्मीर की क्षेत्र की बात करें तो कश्मीर में निशल बाग, लाहौर में शालीमार बाग और पंजाब में पिंजौर उद्यान बाबर के शासनकाल में ही बनवाया गया था। उद्यानों के कुछ और भी उदाहरण थे और ये जितने भी पार्क हैं, जितने भी उद्यान हैं, वो आज भी मौजूद हैं। इन सभी उद्यानों के अलावे अगर बाबर की बात करें तो बाबर मुगल शासकों में मुगल शासकों में बाबर को स्थापत्य कला की बहुत ज़्यादा जानकारी थी। वह स्थापत्य कला का उच्च कोटि का पारखी था। उच्च कोटि का पारखी होने के कारण उसने भारत में जितने भी भवनों को देखा उन सब में उसे कोई भी पसंद नहीं आया, बल्कि वहाँ तक कि वहाँ की जो वास्तुकला थी, जितने भी महल और इमारतें देखी गई थी उसके द्वारा, उसकी वास्तुकला को उसने बहुत ही लो कैटेगरी का यानी कि बहुत ही नीचे स्तर का बताया। उसे सिर्फ ग्वालियर के जो महल थे उसे ही अनुपम लगा और उसमें कुछ खासियत लगी जो कि स्थापत्य कला की दृष्टि से बहुत ही अच्छा माना जा सकता है। तो बाबर की दृष्टि में उस समय भारत में जितने भी इमारत थे, जितने भी महल थे और जितने भी दुर्ग थे, उन सभी में किसी में भी उच्च क्वालिटी उच्च क्वालिटी की स्थापत्य कला को देखने को नहीं मिला, सिर्फ ग्वालियर के महलों को छोड़कर। वह ग्वालियर के जो महल थे, जो उनकी शैली थे, उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था और उसने भारतवर्ष में जितने भी मस्जिद या फिर अन्य भवन जि, जिसका कि निर्माण करवाया गया था, उसके लिए कुस्तुनतुनिया से प्रसिद्ध कुस्तुनतुनिया के जो वास्तुकार थे सिनान सिनान के शिष्यों को आमंत्रित किया था, यानी कि उनके शिष्यों के द्वारा भारत में जितने भी वास्तुकला के क्षेत्र में बनाए गए थे वो सिनान के शिष्यों के द्वारा ही बनवाया गया था। अगर इतिहासकार पारसी ब्राउन की बात करें तो पारसी ब्राउन ने कहा है कि बाबर की यह जो योजना थी, जो उसने यह प्लानिंग की थी, वह पूरा नहीं हो पाया था। उसने ऐसा सोचा था कि भारत में कई सारे भवनों का निर्माण करवाएगा और उसके लिए सिनान के शिष्यों को आमंत्रित भी किया था, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया था।
लेकिन इसका कुछ ना कुछ प्रभाव तो अवश्य ही दिखता है। जैसे कि बाबर ने जो आगरा, फतेहपुर सीकरी, बयाना, धौलपुर, ग्वालियर, अलीगढ़, इन सभी जगहों पर जो भी भवन निर्माण करवाया था उसमें सैकड़ों कारीगर नियुक्त किए गए थे। बहुत सारे लोगों को रोजगार दिया गया था जो कि भारतीय थे, हिंदू कारीगर थे वे सभी के सभी। इन सारे क्षेत्रों में जितने भी महल बनवाए गए या फिर सार्वजनिक भवनों का जहाँ निर्माण नहीं करवाया गया था, इन सभी में अगर देखें तो कुछ चीज़ों का ज़्यादा निर्माण करवाया गया था, जैसे कि मंडप, स्नानागार, कुएं, तालाब, फव्वारे, इन सारी चीज़ों के का कुछ ज़्यादा ही निर्माण करवाया गया था बाबर के समय में। और यह भी संभव है कि बाबर के द्वारा जितने भी भवन निर्माण करवाए गए थे, वे कहा जाता है कि वे शायद कमज़ोर थे, क्योंकि बाबर को इतना समय नहीं मिला था भारत में कि वह बहुत ही सुदृढ़ तरीके से भवनों का निर्माण करवा सके। तो जल्दबाजी में अगर उसने कहीं भी किसी तरह के भवन का निर्माण करवाया तो वह समय के साथ क्या हुआ, नष्ट हो गया। और शायद यही कारण है कि अभी के समय में उसके जितने भी भवन थे जो उनके द्वारा बनवाया गया था वो दिखाई नहीं देते। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उसके जो बाद के उत्तराधिकारी आए आए जैसे अकबर आए, हुमायूं आए, उन लोगों ने क्या किया होगा, जब देखा होगा कि ये भवन बहुत ही बुरे और जर्जर हालत में है तो उन्हें तुड़वा कर उसी के जगह पर नए भवनों का निर्माण करवाया गया होगा। तो इस तरह से हम लोग देखें तो यहाँ दिखाई देखने को मिलता है कि बाबर के द्वारा जितने भी काम करवाए गए थे वहाँ पर नेचुरल आर्ट को छोड़, यानी कि अगर गार्डन्स को छोड़ दिया जाए तो अगर भवन निर्माण, फव्वारे और तालाब, कुएं, इन सभी को फिर से बनवाया गया होगा उसके बाद के उत्तराधिकारियों के संरक्षण में। बाबर के द्वारा निर्माण करवाए गए सिर्फ दो या तीन भवन ही उपलब्ध हैं। और उन भवनों की बात करें तो उनमें सबसे पहला है पानीपत के काबुली बाग में जो मस्जिद है वह, दूसरा है संभल की जामा मस्जिद और तीसरी है आगरे के किले के अंदर निर्मित मस्जिद, यानी कि तीनों मस्जिद जो कि बाबर के द्वारा उनके शासनकाल में बनवाया गया था, उनकी पहचान छोड़ते हैं। इन तीनों भवनों का निर्माण बाबर के प्रारंभिक वर्षों, यानी कि जब वो, वो भारत में आया था उसी समय शुरुआत करवाई गई थी इसका। और अगर शिल्प शिल्पी शिल्पियों के दृष्टिकोण की बात करें तो ये महल बहुत ही साधारण किस्म के बताए गए हैं। स्वयं अगर बाबर की बात करें तो बाबर ने बाबरनामा में लिखा है कि अगर मेरे भवनों पर प्रतिदिन 608 आदमी काम करते थे तथा सिकरी, बयाना, धौलपुर और कोयल में मेरे भवनों पर प्रतिदिन लगभग 1200 व्यक्ति काम करते थे। यानी कि बाबरनामा में इस बात का जिक्र किया गया है कि आगरा के भवन में 608 आदमी प्रतिदिन काम कर रहे थे और कोयल और धौलपुर यानी कि इसके अलावा जो और भी कुछ क्षेत्रों पर काम हो रहे थे भवनों के निर्माण से लेके, तो वहाँ पर करीब करीब 1200 व्यक्ति एवरीडे काम कर रहे थे।
इसके बाद उनके उत्तराधिकारी के रूप में नाम आता है हुमायूं का। इनके बारे में बताया जाता है कि हुमायूं को सितारों और प्राकृतिक विशेषताओं से संबंधित विषयों की किताबों से बहुत अधिक प्रेम था, इसलिए इसने दिल्ली के निकट ही मदरसों का भी निर्माण करवाया था ताकि लोग वहां जाएं और वहां पर जाकर कुछ सीखें। हुमायूं कौन थे? हुमायूं सबसे पहले तो बाबर का बेटा था और उसका उत्तराधिकारी था। हुमायूं भी बाबर की तरह ही शिल्प कला का प्रेमी था। हालांकि उसने भी अपने शासनकाल में किसी ऐसे प्रसिद्ध भवन का निर्माण नहीं करवाया जिसे कि मुगल कालीन शिल्पकला या किसी अन्य क्षेत्र में इतिहास में उसका नाम आ सके, उसे महत्वपूर्ण कहा जा सके। लेकिन हुमायूं के शासनकाल की दो इमारतें आज भी मौजूद हैं, जैसे कि सबसे पहला तो है आगरे में उसके द्वारा निर्माण किया गया एक मस्जिद और दूसरा है फतेहपुर फतेहाबाद फतेहाबाद का विशाल और संतुलित मस्जिद। ये दोनों जो भी मस्जिद हैं वो अभी भी मौजूद हैं, लेकिन अब उनका सिर्फ खंडहर ही बच गया है। फतेहाबाद की मस्जिद की बात करें तो उसके निर्माण में करीब उसका निर्माण 1540 ईस्वी में करवाया गया था और इसमें फारसी शैली का फारसी शैली में जो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित देखने को मिलता है, जैसे कि प्रस्तर मीनाकारी सज्जा या फारसी कला शैली का एक महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। तो इसकी इसके इसे हम इन मस्जिदों में देखा जा देख सकते हैं। इसके बारे में यह भी बताना चाहिए कि इस फारसी विधि का सबसे पहला प्रयोग यानी कि भारत में इसका सबसे पहला जो लाने वाला था वह भी हुमायूं ही था। और पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बहमनी राज्य के शासकों ने इसका सबसे पहले यूज किया था, इसका सबसे पहले प्रयोग किया था। हुमायूं के द्वारा निर्मित जितने भी मस्जिद हुए थे उन सभी में कला और मौलिकता इन दोनों के ऊपर शायद ही कोई चिन्ह मिल पाएगा, क्योंकि ऐसी कुछ बातें दिखाई नहीं देती या फिर उसका वजूद अभी मौजूद नहीं है। हुमायूं ने दिल्ली के एक महल का भी निर्माण करवाया था जिसे कि दीन पनाह का नाम दिया गया था और दीन पनाह काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ था। अकबर के शासनकाल में दीन पनाह का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रहता है। लेकिन यह भी ऐसा माना जाता है कि दीन पनाह के का निर्माण बहुत ही जल्दी जल्दी में किया गया था और इससे इसकी सुंदरता और टिकाऊपन इसमें बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। संभवतः अगर दीन पनाह की बात करें तो दीन पनाह को हुमायूं के प्रतिद्वंदी यानी कि शेरशाह शेरशाह के द्वारा उसके शासनकाल में नष्ट करवा दिया गया था। जब शेरशाह के द्वारा हुमायूं हुमायूं एक निर्वासित जीवन व्यतीत करने पर मजबूर हो गया था तो उस ड्यूरेशन में दिन पर दीन पनाह को शेरशाह के द्वारा नष्ट करवा दिया गया था। और इस तरह से अगर हम देखें तो दो मुगल सम्राट यानी कि बाबर और हुमायूं, इन दोनों के शासनकाल के जितने भी कलाएं हैं, जितने भी उनके महत्वपूर्ण कार्य हैं जो कि इतिहास में अपना असीम छाप छोड़ते हैं, उन दोनों को उन दोनों में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं, या तो फिर इन दोनों को इन सारी चीज़ों में ज़्यादा अभिरुचि और अनुभव के आधार पर भवन निर्माण या फिर उस परंपरा को स्थापित करने का ज़्यादा मौका नहीं मिल पाता है। और इसके कारण दिल्ली सल्तनत की जो इमारतें हैं वे अपेक्षाकृत, यानी कि इन लोगों की अगर तुलना करें तो तुलनात्मक दृष्टि से कालांतर में इस देश में सुंदर भवनों का निर्माण बाद में करवाया गया था। इसके बाद शेरशाह का समय आ जाता है। शेरशाह के बाद हुमायूं का फिर से समय आता है। हुमायूं पचपन में आते हैं और फिफ्टी सिक्स में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनकी मृत्यु के बाद इनका बेटा अकबर आता है। अकबर के शासनकाल में बहुत सारी चीज़ों का निर्माण करवाया गया था। अगर सबसे पहले देखें तो अकबर ने आगरा और फतेहपुर सीकरी में उच्च शिक्षा के लिए सबसे बड़ी संख्या में स्कूलों और मदरसों का निर्माण करवाया था। स्वयं अगर अकबर की बात करें तो वह खुद पढ़ा लिखा नहीं था, इसलिए वह चाहता था कि उसके साम्राज्य का जितने भी प्रत्येक व्यक्ति शिक्षा प्राप्त करे। सबसे पहले तो बाबर प्रथम मुगल सम्राट था जिसने कि शासनकाल में बड़े पैमाने पर कार्य किया था। बहुत सारे स्कूल्स खोले थे, मदरसों का निर्माण करवाया था और उसके निर्माण की श्रेणी में आगरा का सबसे प्रसिद्ध किला मंदिर और विशाल लाल किला का नाम दर्ज है, जिसके कि कई द्वार बहुत ही भव्य रूप से बनवाए गए हैं। अकबर के शासनकाल के और भी दूसरी खासियत की, की तरफ नज़र करें तो यहाँ हम लोग पाते हैं कि उस शासनकाल में वास्तुकला पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया था और यह वास्तुकला अकबर के शासनकाल में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची हुई थी। पूरे भवन में संगमरमर लगाना और दीवारों पर फूलों की आकृति को आकृति की निर्माण करना, कीमती पत्थरों से दीवारों को सजाना, ये सारी प्रथाएं काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध थी। और सजावट का जो यह तरीका है इसे एक खास नाम दिया गया है जिसे कि पेट्रा ड्यूरा कहा जाता है। पेट्रा ड्यूरा की बात करें तो पेट्रा ड्यूरा की जो पद्धति है वो शाहजहाँ के शासनकाल में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ, क्योंकि शाहजहाँ कौन थे? शाहजहाँ वो थे जिन्होंने कि ताजमहल का निर्माण करवाया था और ताजमहल के निर्माण में पेट्रा ड्यूरा पद्धति का ही इस्तेमाल किया गया है। बहुत सारी कीमती नगनों, मोतियों और पत्थरों को दीवारों में जराया गया था और इस विधि को पेट्रा ड्यूरा के नाम से भी जानते हैं। उसने इसका सबसे बड़े पैमाने पर प्रयोग किया था और जिसे निर्माण कला के गहना के रूप में जाना जाता है। वैसे भी शाहजहाँ का शासनकाल वास्तुकला की दृष्टि से चरमोत्कर्ष का यानी कि स्वर्ण काल माना जाता है। मुगल काल में शाहजहाँ का काल वास्तुकला की दृष्टि से स्वर्ण काल माना जाता है।
उसके बाद अकबर के बाद आते हैं उनके सलीम, जिसे कि जहांगीर के नाम से प्रसिद्धि प्राप्त है। जहांगीर की बात करें तो जहांगीर तुर्की और फारसी भाषाओं का महान शोधकर्ता था। वह अपनी स्मृतियों को व्यक्त करते हुए उसने एक बहुत ही बड़ा ग्रंथ लिखा, किताब लिखी, जिसका कि नाम है तुजुके जहांगीरी। तुजुके जहांगीरी की रचना भी की थी। इसके बाद इनके शासनकाल में बहुत कुछ खास हो नहीं पाया, क्योंकि इनके शासनकाल में इन्होंने अपनी सारी जितनी भी राजपाट की जो स्थिति है, जो पावर है, वो अपनी बेगम को दे दिया था। और नूरजहाँ, यानी कि नूरजहाँ ने क्या किया, नूरजहाँ ने नूरजहाँ ने अपने शासनकाल में जो भी अपने अधिकार क्षेत्र के अंदर में अपने सबसे पहले तो अपने पिता के स्मृति में एक मकबरे का निर्माण करवाया था, एतमादुल्ला के मकबरा, और इसमें संगमरमर के ऊपर पच्चीकारी का इस्तेमाल करवाया था, क्योंकि जहांगीर ने ऐसा कुछ भी नहीं करवाया। जहांगीर की, जहांगीर का जो लगाव था वह चित्रकला में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। फिर भी उसके शासनकाल में मुगल स्थापत्य कला में कुछ बहुत कुछ महत्वपूर्ण निर्माण हुए। जैसे कि पर्सी ब्राउन, पर्सी ब्राउन की बात करें तो पर्सी ब्राउन के मतानुसार एतमादुल्ला के मकबरे को चाहे ललित अनुपम कला की दृष्टि से देखें अथवा ललित कला के नमूने की दृष्टि से, यह अपनी बहुत अच्छी पारखता नहीं रखता है। यह उत्कृष्ट स्थापत्य स्नेह का प्रतीक है और मुगल काल में प्रचलित उच्च कोटि की कला का नमूना है। एतमादुल्ला के प्रत्येक कोने से मुगल काल की सर्वग्राही आदर्शमयी सौंदर्य की भावना टपकती है। पर्सी ब्राउन का ऐसा मानना है एतमादुल्ला के मकबरे के बारे में, जो कि उनकी बेटी नूरजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। इसके अलावा अगर सिकंदरा की बात करें तो सिकंदरा में अकबर का मकबरा का निर्माण कार्य अकबर के शासनकाल में शुरुआत की गई थी इसकी, लेकिन इसकी जो पूर्ति है, जो इसका समापन है, वो 1613 ईस्वी में पूरा हुआ था और यह वह समय था जबकि जहांगीर का शासन चल रहा था। जहांगीर के शासनकाल के अन्य अगर कार्यों की बात करें तो उसके शासनकाल के दौरान लाहौर के निकट शाहदरा में एक और मकबरे का निर्माण करवाया गया था और कहा जाता है कि इसका नक्शा खुद जहांगीर ने तैयार किया था। नक्शा और योजना इन दोनों का निर्माण जहांगीर के द्वारा ही तैयार किया गया था, लेकिन इसे नूरजहां के देखरेख में बनवाया गया था। यह अकबर के मकबरे की लंबाई चौड़ाई के अनुपात में बहुत ही छोटा माना जाता है। तो यह था जहांगीर का शासनकाल।
अब इनके बाद आते हैं शाहजहाँ। शाहजहाँ के बारे में बात करें तो इनका शासनकाल मुगल काल में बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। मुगलों के द्वारा विकसित की गई वास्तु की सभी विधियां ताजमहल के निर्माण में निर्माण के दौरान मनोहर तरीके से सामने आते हैं। अकबर के हुमायूं के मकबरे के ऊपर जो एक विशालकाय संगमरमर का गुंबद है उसे अकबर के शासनकाल में प्रारंभ होने की शुरुआत में दिल्ली में बनवाया गया था और इसे ताजमहल के पूर्वज के रूप में जाना जाता है, क्योंकि ताजमहल के ऊपर जो भी गुंबद है उसकी सबसे पहली शुरुआत हुमायूं के मकबरे में ही देखने को मिलती है। दोहरा गुंबद भी इस भवन की एक बहुत ही बड़ी विशेषता के नाम से जाना जाता है। शाहजहां ने अपने शासनकाल के दौरान में वास्तुकला के क्षेत्र में बहुत सारे कार्य किए थे। जैसे कि सबसे पहले अगर देखें तो शाहजहां की देखरेख में और उसके संरक्षण में आगरा, लाहौर, दिल्ली, काबुल, कश्मीर, अजमेर, कांधार, अहमदाबाद ये इतने सारे स्थानों पर सफ़ेद संगमरमर के महल, मस्जिद, मंडप, मकबरे इन सब का निर्माण करवाया गया था। और शाहजहां ने आगरा और लाहौर में जो अकबर के द्वारा लाल पत्थर से निर्मित बहुत सारे भवनों का निर्माण करवाया गया था उन सबको नष्ट करवा दिया और उन सब के स्थान पर सफ़ेद संगमरमर के महलों का भवनों का निर्माण करवाया था। तो इस तरह से यहाँ देखने को मिलता है कि शाहजहां का वास्तुकला के प्रति जो प्रेम था, उसकी जो चाहत थी, वो सफ़ेद संगमरमर के प्रति कितनी ज़्यादा दिखाई देती है। उन्होंने हर जगह पर सफ़ेद संगमरमर का ही यूज किया था, उसका प्रयोग किया था। आगरे के किले में सम्राट ने क्या किया था? दीवाने आम, दीवाने खास, खास महल, शीश महल, मोती मस्जिद, मुसम्मन बुर्ज, इन सब के अलावे बहुत सारे अन्य भवनों का भी निर्माण करवाया था। सबसे ज़्यादा तो खास सुंदरता के बारे में बात करें तो दीवाने खास की अगर सुंदरता की बात करते हैं तो इसमें दोहरे खंभों और इनमें जो सजावट की गई है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मुसम्मन बुर्ज किले में क्या करवाया गया था? उसकी लंबी चौड़ी दीवार अप्सरा कुंज के समान ही उसे सजाया गया था। मोती मस्जिद में कारीगरी की गई थी। मुगल कालीन स्थापत्य कला में ये जो करवाया गया था शाहजहां के द्वारा, शायद इन्हीं सभी कारणों से इसे स्वर्ण युग के नाम से भी जाना जाता है। शाहजहां के बाद अब आते हैं औरंगजेब। चूँकि औरंगजेब के बारे में बताया जाता है कि यह काफ़ी ज़्यादा लालची प्रवृत्ति का व्यक्ति था, शासक था, इसलिए उसके शासनकाल में अधिक बहुत ही ज़्यादा निर्माण नहीं हुआ था। अठारहवीं शताब्दी की बात करें तो अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में हिंदू और तुर्क ईरानी प्रवृत्ति और सजावटी प्रारूप के मिश्रण पर आधारित मुगल वास्तु परंपरा पर आधारित थी। इनके औरंगजेब के समय में एकमात्र एकमात्र औरंगजेब के शासनकाल में किसी भी तरह के अच्छे भवनों का निर्माण कार्य नहीं करवाया गया। उसके शासनकाल में यानी कि औरंगजेब की बात करें तो औरंगजेब के द्वारा जितने भी भवन निर्मित करवाए गए उसमें एकमात्र भवन का नाम आता है, वो है उनकी पत्नी उनकी पत्नी राबिया और दौराना की समाधि पर बना हुआ भवन, जो कि बीवी के मकबरे के नाम से प्रसिद्ध है। अगर खूबसूरती की दृष्टि से कहें तो बीवी का मकबरा का जो स्तर है वो काफ़ी निम्न कोटि का बताया जाता है। कहा जाता है कि जब यह मकबरा बन रहा था तो औरंगजेब एक बार भी देखने के लिए वहाँ नहीं गए। इसके अलावा औरंगजेब के शासनकाल में एक और ख़ास बात होती है, उन्होंने शाहजहाँ के शाहजहाँ के द्वारा जो बनवाया गया था जामा मस्जिद, उसकी नकल करने की भी कोशिश की थी और यह काम किया गया था लाहौर में। लाहौर में एक बादशाही मस्जिद है जिसका कि निर्माण औरंगजेब के शासनकाल में करवाया गया था। यद्यपि बादशाही मस्जिद आकार में बहुत ज़्यादा बड़ा है, लेकिन अगर सौंदर्य की दृष्टि से देखें तो इसमें सौंदर्यता का बहुत ही ज़्यादा अभाव देखने को मिलता है। इस तरह से हम लोग देखें तो औरंगजेब का जो शासनकाल रहता है वो पतन का शासनकाल रहता है, भले ही वह राजनीतिक क्षेत्र में हो, सामाजिक क्षेत्र, आर्थिक या तो फिर कला और संस्कृति के क्षेत्र में। औरंगजेब अपने आप में पहले ही एक लालची प्रवृत्ति के शासक के रूप में उसने अपनी इमेज बनाई हुई है, जाना जाता है, साम्राज्यवादी दृष्टिकोण रखने वाला था और अप, उसने अपने शासनकाल का अधिकांश समय दक्षिण में ही व्यतीत किया। दक्षिण में युद्धों के दौरान ही व्यतीत किया और युद्धों के दौरान लड़ते लड़ते ही उसकी मृत्यु भी हो गई थी। उसने अपने शासनकाल काल के दौरान में अपने उत्तराधिकारियों के लिए एक सुदृढ़ शासन शासन साम्राज्य नहीं छोड़ा। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि मुगल साम्राज्य में जितने भी शासक आए, बाबर से लेकर औरंगजेब तक, तो उनके शासनकाल में बहुत ज़्यादा कुछ खास देखने को नहीं मिलता है। मुगल सम्राटों ने जितने भी कार्य किए उसमें कला और संस्कृति के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। जहाँ तक बाबर की बात है तो बाबर और हुमायूं का अधिकांश समय अब मुगल साम्राज्य को सुदृढ़ता प्रदान करते हुए ही व्यतीत होता है। अकबर के शासनकाल में अकबर ने अपने शासनकाल में बहुत कुछ किया। उसने हर तरह की प्रवृत्तियों को प्रश्रय दिया, हिंदू, मुस्लिम, सिख, इन सभी को प्रश्रय दिया। इसके साथ साथ इन सभी को प्रश्रय देने से क्या हुआ, एक तो उसकी साम्राज्यवादी नीति जो थी वो आगे बढ़ती गई। खासी खास इतिहास में जो जिन चीज़ों के कारण उसे याद रखना चाहिए अच्छी प्रवृत्तियों को, उसमें उसने अपना नाम दर्ज करवाया। इसके अलावा जहांगीर जहांगीर के शासनकाल में सारी सत्ता उनकी बेगम नूर जहां के हाथों में ही थी। उसके बाद शाहजहां शाहजहां का शासनकाल जो कि वास्तुकला की दृष्टि से स्वर्णकाल माना जाता है। और सबसे अंत में आते हैं औरंगजेब। तो इस तरह से आज हमने देखा कि मुगल कार्य मुगल कार्यों में मुगल शासकों के द्वारा कि कौन कौन से कार्य किए गए। अगले क्लास में, अगले लेक्चर्स में हम देखेंगे कि शिक्षा की दृष्टि में समाज में स्त्रियों की क्या स्थिति रही थी और शिक्षा की दृष्टि को देखते हुए मुगल सम्राटों के द्वारा कौन कौन से कार्य किए गए थे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।